अस्सलाम वालेकुम, welcome to Qtutor channel. I am Mohammad Umair Qureshi and uh, I have prepared a lecture for the topic factorization. This topic is related to basically the uh, mathematics uh, matric and uh, it is chapter number 5. इस पूरे लेक्चर के अंदर आज हम डिस्कस करेंगे कि Factorization एक्चुअली है क्या, क्योंकि Factorization के जो क्वेश्चन है हमारे पास बोर्ड के अंदर, बोर्ड के पेपर में काफ़ी आते हैं और कंफ्यूज करने वाले भी होते हैं, काफ़ी टिपिकल भी होते हैं। इसमें मुख्तलिफ़ मेथड और मुख्तलिफ़ फार्मूले यूज़ होते हैं। तो हम एक एक करके यहाँ पे Factorization के डिफरेंट मेथड और फार्मूले को देखेंगे। इसके बेसिकली मैं मुख्तलिफ़ वीडियोस बनाऊंगा। अभी ये फ़र्स्ट वीडियो है, इसके बाद एक वीडियो मैं और बनाऊंगा मज़ीद जो इसमें मेथड इस्तेमाल होते हैं। तो काइंडली इस वीडियो को आप पूरा देखें ताकि आपके जो कन्फ्यूजन्स हैं उसको क्लियर ये क्लियर हो जाए। और साथ साथ हम इसमें कुछ टिपिकल क्वेश्चन को सॉल्व भी करेंगे और आपकी एक्सरसाइज के लिए इसको सॉल्व करवाएंगे। So let's start. Definition हमारे पास factorize की या फैक्टर की कहते हैं कि factor of an algebraic expression is an expression which is being multiplied और डिवाइड। कि हमारे पास कोई एक्सप्रेशन है जिस जिसके फैक्टर हैं, दो हो सकते हैं, दो से ज़्यादा हो सकते हैं। वो फैक्टर आपस में मल्टीप्लाई या डिवाइड, रिमेंबर मल्टीप्लाई या डिवाइड हो रहे हैं और उस मल्टीप्लाई डिवाइड ऑपरेशन की वजह से हमारे पास वो आंसर आ रहा है। तो हम कहेंगे कि वो जितनी भी टर्म्स हैं वो हमारे पास फैक्टर हैं। अब इस एग्जाम्पल में यहाँ पे हमारे पास एक्स स्क्वायर है, तो एक्स स्क्वायर को हम लिख सकते हैं एक्स मल्टीप्लाई एक्स। तो यहाँ पे हमारे पास जो एक्स स्क्वायर के दो फैक्टर हो गए, एक्स एंड एक्स। इसके अलावा एक्स क्यूब है, एक्स क्यूब के अंदर हमारे पास हम या तो इसको x multiply x multiply x इस तरह से तीन टर्म बना सकते हैं, या फिर हम इसकी दो टर्म भी बना सकते हैं x square multiply by x. इसका आंसर भी मल्टीप्लाई करके हमारे पास एक्स क्यूब आएगा। सिमिलरली हमारे पास आगे सिक्स एक्स स्क्वायर है, तो इसमें भी हम two x multiply three x भी कर सकते हैं, six x multiply by x भी कर सकते हैं, और इस तरह से हम इसके जो भी पॉसिबल है वो भी कर सकते हैं। इवन हम इसमें ये भी कर सकते हैं कि twelve x power three divided by four x, अगर आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तब भी हमारे पास आंसर जो होगा वो सिक्स एक्स स्क्वायर आएगा। तो this is the factor of any algebraic equation.
अब यहाँ पे एक इक्वेशन है x square plus four x. अगर हम इस इक्वेशन को देखें तो इस इक्वेशन को हमें तोड़ना है फैक्टर में मल्टीप्लाई डिवाइड फॉर्म के अंदर। अभी ये सम अप हो रहे हैं, हमें क्या करना है इसके लिए जो ज़्यादातर हम एक कॉमन ऑपरेशन करते हैं वो होता है Common factor या फिर कॉमन टर्म को लेना। क्या मतलब हुआ इसका? अभी हमारे पास जो फर्स्ट एक्सप्रेशन है x square plus four x, इसके अंदर तो यहाँ पे हमारे पास इसमें जो कॉमन एक फैक्टर ले सकते हैं x square plus four x में, वो रिपीटेड हमारे पास एक्स है। आप देख रहे हैं कि दोनों जगह पे एक्स आया है, लेकिन पावर का फ़र्क है, एक्स स्क्वायर और वहाँ पे सिंपल एक्स पावर वन है। तो यहाँ पे क्या करते हैं, इस तरह के मेथड में हम जो वेरिएबल है उसकी देखते हैं कि कम से कम पावर क्या है। अब जैसे एक्स स्क्वायर है, दूसरी जगह पे एक्स है, तो यहाँ पे हम जो कॉमन ले सकते हैं और जो हमें फ़ायदेमंद होगा वो है एक्स पावर वन या सिर्फ एक्स। तो यहाँ पे जब एक्स को कॉमन लेते हैं तो अब क्या करना है, अब हमें यहाँ पे ये करना है कि जितनी पावर है, अब मिसाल है एक्स तो ले लिया, ये एक्स आ गया, अब ब्रैकेट में हमारे पास आएगा एक्स प्लस फोर। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो एक्स है वो कम होगा एक्स स्क्वायर से। दो एक्स स्क्वायर है, दो हैं, यहाँ पे एक आ गया, कॉमन ले लिया तो कितना बचा, दो में से एक गए तो एक बचा, तो यहाँ पे हमने एक्स लिख दिया। अब बारी ये फोर एक्स की, यहाँ पे फोर आया है तो फोर इसलिए आया है, सिर्फ एक्स इसलिए नहीं आया क्योंकि यहाँ पे पहले से एक मौजूद था और हमने एक ही कॉमन लिया है, तो एक में से एक गए तो हम कह सकते हैं कि ज़ीरो। तो यहाँ पे हमारे पास x multiply x plus four हमारा फैक्टर बन गया, दो फैक्टर हो गए, एक्स हो गया ब्रैकेट में एक्स प्लस फोर। सिमिलरली हमारे पास अब जो दूसरी इक्वेशन है उसके अंदर है five x cube plus three x square. अब इसमें हमारे पास फिर देखते हैं जो हमारे पास वेरिएबल रिपीट हो रहा है वो एक्स है और उसकी कम से कम जो पावर है वो है एक्स स्क्वायर, सही है। एक्स स्क्वायर यहाँ पे कम से कम पावर है तो हम इसको कॉमन लेंगे तो क्या होगा कि एक्स स्क्वायर हमारा एक फैक्टर बन गया। दूसरा फैक्टर क्या होगा कि ब्रैकेट करेंगे और यहाँ पे फाइव ऐसे ही आ जाएगा, तीन में से दो पावर कम किए तो एक एक्स बचा तो एक्स पावर वन आ गया, यानी सिंपल एक्स प्लस फिर उसके बाद एक्स पावर टू था तो एक्स पावर टू ही कॉमन लिया तो यहाँ पे सिंपल फिर वो दो में से दो गए तो ज़ीरो, तो यहाँ पे एक्स आएगा ही नहीं।
इसी तरह यहाँ पे इसके दो फैक्टर हो गए। एक और यहाँ पे हम कर सकते हैं कि हम इसका एक फैक्टर और भी बना सकते हैं, जो कि नीचे गिवन है कि हमने यहाँ पे x पावर टू की जगह सिंपल x भी ले लिया, ये भी कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर बात करें कि सिंप्लीफाई, तो यहाँ पे जो दूसरी एक दूसरा सॉल्यूशन है वो सिंप्लीफाई फॉर्म में नहीं है। जो फर्स्ट फॉर्म है वो सिंप्लीफाई फॉर्म के अंदर है, यानी अभी भी जो सेकंड फॉर्म है उसके अंदर जो ब्रैकेट में five x square plus three x है, इसके अंदर से भी मज़ीद एक्स को कॉमन निकाला जा सकता है। तो फिर वो यहाँ पे बाहर, बाहर जो है एक्स से मल्टीप्लाई एक्स हो जाएगा तो ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो इसीलिए हमारे पास जो सिंप्लीफाई फॉर्म है वो हमारे पास सेकंड फॉर्म है। अब जो हम इस एक्सरसाइज के अंदर जो कॉमन फार्मूला यूज़ करेंगे जो कि हमें Factorize करने काम आएंगे वो यहाँ गिवन है। पहला है a plus b whole square equal to a square plus two a b plus b square. And similarly अगर इसी इक्वेशन में ए प्लस ए और बी के दरमियान माइनस आ जाता है तो यहाँ पे इक्वेशन चेंज हो जाएगी a minus b whole square equal to a square minus two a b plus b square. Third हमारे पास है a square minus b square equal to a plus b multiply a minus b. Then हमारे पास है a cube minus b cube is equal to a minus b multiply a square plus a b plus b square. और उसी में हमारे पास एडिशन के अंदर मौजूद है a cube plus b cube equal to a plus b bracket a square minus a b plus b square. जितने भी यहाँ पे फार्मूले हैं गिवन हैं उन सब के हवाले से हम देखेंगे कि इसको कैसे यूज़ करके Factorize किया जाता है। तो चलें हम पहले पहली एग्जाम्पल को देखते हैं, पहले फार्मूले को इस्तेमाल करते हैं। अब हमारे पास एक एक्सप्रेशन है four x square plus four x y plus y square, इसे हमें Factorize करना है। अब यहाँ देखते हैं तो यहाँ पे हम वो कॉमन वाला काम नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे x तीनों जगह पे नहीं है। अगर यहाँ पे थर्ड जो टर्म है वाई स्क्वायर, अगर यहाँ पे भी x होता तो हम यहाँ पे x कॉमन निकाल लेते, या फर्स्ट टर्म में फोर एक्स स्क्वायर के साथ y होता तो हम y कॉमन निकाल लेते। लेकिन यहाँ तीनों टर्म में कोई एक वेरिएबल ऐसा नहीं है जो तीनों में आ रहा हो, तो यहाँ पे हम फार्मूला यूज़ करेंगे। अब फार्मूले के लिए यहाँ पे आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत है और आपको प्रैक्टिस करके इसको अपने माइंड में डेवलप करना है इसकी कुछ निशानियाँ, कुछ इसके साइंस। पहली साइन ये कि इसके अंदर जो हमारे पास होती हैं तीन टर्म्स होती हैं और तीन टर्म के अंदर हमारा जो मेन पॉइंट है वो है मिडिल टर्म। जी, यहाँ पे मिडिल टर्म है फोर एक्स वाई। अगर आप यहाँ पे देखें फोर एक्स वाई तो यहाँ क्लियरली एक चीज़ है कि यहाँ पे हमारे पास जो फोर है उस नंबर को छोड़ें। अभी आप देखें एक्स वाई को, एक्स और वाई ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं। अगर आपको मिडिल टर्म ऐसी मिलती है कि जिसके अंदर स्क्वायर के अंदर जो दो इक्वेशन हैं, यानी दो टर्म है, यानी एक्स और वाई ये दोनों स्क्वायर में हैं। अगर यहाँ पे जो स्क्वायर में टर्म्स हैं अलग अलग, वो किसी एक टर्म में दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो इट मीन्स कि यहाँ पे हम फॉर्मूला लगा सकते हैं a plus B whole square या a minus b whole square वाला। देखते हैं इसको मज़ीद। सबसे पहले क्या करते हैं, हम यहाँ पे कुछ स्टेप्स हैं, पहले उसको देखते हैं। सबसे पहले आप क्या करेंगे कि जो स्क्वायर वाली दोनों टर्म्स हैं उनका स्क्वायर रूट निकालें, यानी उसको कोशिश करें कि उसको स्क्वायर फॉर्म में लिखें। कैसे? फोर एक्स स्क्वायर है, मैं इसको स्क्वायर फॉर्म में ऐसे भी लिख सकता हूँ कि टू एक्स होल यानी ब्रैकेट ओवर स्क्वायर। अब ये क्यों लिखा, इसका आंसर भी वही आएगा जो कि ब्रैकेट खोलने पे आएगा। अगर ब्रैकेट खोलता हूँ तो टू का square four x square x square यानी फोर एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पे मैंने इसको कंप्लीटली स्क्वायर रूट निकाल के ब्रैकेट में बंद कर दिया। यही काम मैंने थर्ड टर्म के साथ किया, वाई स्क्वायर के साथ। तो यहाँ पे जब मुझे दोनों टर्म्स मिल गई तो अब क्या करना है, अब आपको एक चेक करना है। वो क्या चेक करना है, ब्रैकेट में जो टू एक्स है वो और जो दूसरे ब्रैकेट में वाई है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है आपस में और उसके आंसर को टू से मल्टीप्लाई करना है। अब यहाँ पे टू एक्स है, मल्टीप्लाई वाई है, ये तो हो जाएगा टू एक्स वाई। इसको मल्टीप्लाई किया टू से, जो कि लाजमी हमारा कंपलसरी एक्शन है, तो हमारे पास जो आंसर है वो है फोर एक्स वाई और हम देख सकते हैं फोर एक्स वाई इसके अंदर मौजूद है। तो यहाँ पे हमने एक बात प्रूव कर दी कि ये Factorize हो सकता है किस फॉर्म में, a plus b whole square. तो हम इसको रीअरेंज करके दोबारा लिखते हैं कि bracket two x whole square plus two multiply two x y plus bracket y whole square.
और यहाँ पे हमने एक, क्योंकि फार्मूला है ये, फार्मूले का एक पैटर्न बन गया है, किसका, a plus b whole square equal to a square plus two a b plus b square. तो यहाँ पे हमने इसको यूज़ किया है और यहाँ पे हमने इसको फॉर्म में दे दिया two x plus y whole square. वो क्यों? क्योंकि ब्रैकेट के अंदर हमारे पास ए के लिए टू एक्स है और दूसरे ब्रैकेट के अंदर जो स्क्वायर वाला से वाई है, तो दोनों को जमा करना है। जमा करने के लिए एडिशन फॉर्म में लिख दिया और ये हो गया two x plus y whole square. इस तरह से हमने इस फार्मूले के ज़रिए पहले हमने आइडेंटिफाई किया कि इक्वेशन को आइडेंटिफाई करें कि कैसे, क्या ये इस तरह से सॉल्व हो सकता है, और अगर ये आइडेंटिफाई कर लिया तो फिर आगे इसको आगे आ, कौन सा मेथड यूज़ करके आगे इसको सॉल्व करना है। अब स्टूडेंट्स एक और एग्जांपल है और सिमिलर है, बहुत सिमिलर है जो कि हमने अभी लास्ट प्रॉब्लम की है, लास्ट क्वेश्चन किया है। यहाँ पे हमारे पास एक एक्सप्रेशन है nine x square minus twelve x y plus four y square. इसको भी चेक करना है। ज़ाहिर है आपको अभी एक्सप्रेशन से पता चल रहा है कि तीनों के अंदर कोई ऐसी एक टर्म नहीं है जिसको हम ले सकें किस किसके लिए, एज आ मतलब कॉमन के तौर पे। तो यहाँ पे अब क्या करेंगे, वही फार्मूला यूज़ करना है, सॉरी वही मेथड यूज़ करना है। आपने फर्स्ट और लास्ट टर्म जो स्क्वायर वाली हैं कोशिश करें कि इसका स्क्वायर रूट निकालें। तो यहाँ पे nine x nine x square को लिख सकते हैं थ्री एक्स होल स्क्वायर, सही है, ओके। फोर वाई स्क्वायर को भी ले सकते हैं टू वाई होल स्क्वायर, दोनों के आंसर में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब चेक क्या करना है, ब्रैकेट में थ्री एक्स है, ब्रैकेट में टू वाई है, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो सिक्स एक्स वाई हो जाएगा। थ्री एक्स टू वाई इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो टू थ्री ज़ा सिक्स और x multiply y x y हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा सिक्स एक्स वाई। अब सिक्स एक्स वाई जो है इसको हम मल्टीप्लाई टू से करते हैं तो यहाँ पे क्या आ जाएगा ट्वेल्व एक्स वाई। तो ट्वेल्व एक्स वाई यहाँ पे मौजूद है। It means ये एक फॉर्मेशन बन रही है वो उसी फॉर्मूले की जो अभी हमने पीछे किया है। फ़र्क क्या है, वहाँ पहले जो सेकंड टर्म थी उसमें प्लस था, यहाँ सेकंड टर्म में माइनस है। वही फार्मूला यूज़ करना है, वही काम करना है। आप उसको फार्मूले की सूरत में लिख दें कि three x whole square plus two multiply six x y plus two y square, two y whole square. और ये फॉर्मेशन क्योंकि हमने बना ली है, आप सिर्फ फार्मूला लिखना है और फिर नीचे इसका आंसर लिख देना है, क्योंकि ब्रैकेट में हमारे पास थ्री एक्स है, दूसरे में टू वाई है, दोनों को माइनस करके इस फॉर्म में लिख देंगे तो फाइनल आंसर होगा three x minus two y whole square. Clear.
आपकी प्रैक्टिस के लिए यहाँ पे दो क्वेश्चन हैं, आप इनको काइंडली सॉल्व करें और बहुत केयरफुली इसमें देखें, कोई इतना मुश्किल नहीं है। बस थोड़ा मैंने एक पावर के हवाले से आप शायद कंफ्यूज हो रहे हैं, लेकिन अगर आपने जो मेथड मैंने बताया है, अगर आप उस मेथड को यूज़ करते हुए इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो I am I am definitely sure कि आपसे ये सवाल सॉल्व हो जाएगा। तो इसको सॉल्व करें। इसका जो आंसर है अगर आपसे सॉल्व नहीं हो या आप चेक करना चाहें आपका आंसर सही है या नहीं, तो नीचे जो है फेसबुक का जो लिंक है उस पर आप क्लिक करें, यहाँ पे आपको जो इसके क्वेश्चन हैं ये भी मिल जाएंगे। सो स्टूडेंट्स, आज की क्लास यहाँ पे ख़त्म होती है। आज की वीडियो हम यहाँ पे इख्तिताम करते हैं। I hope के Factorization के अंदर जो हमने अभी मेथड यूज़ किए हैं, कॉमन लेना, उसके अलावा a plus b whole square, a minus b whole square, इन तमाम मेथड को कैसे यूज़ करना है। एग्जाम्पल के लिए आपको एग्जाम्पल दिखाई, एग्जाम्पल में हमने कॉम्प्लेक्स भी किए हैं, थोड़ा डिफ़िकल्ट भी किए हैं, किस तरह से करने हैं, क्या क्या स्टेप्स हैं मैंने आपको बताया। अब आपके लिए बस इतना है कि आप इसकी प्रैक्टिस करें, प्रैक्टिस करके आप अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करें। आपको प्रैक्टिस के लिए जो क्वेश्चन दिए गए उसको करें। इसके अलावा कोई भी क्यूरी हो तो आप comments के अंदर या फेसबुक पे जो पेज है Qtutor का, उस पे भी आप अपने comments शेयर कर सकते हैं। Thank you and if you like this video तो kindly like it, share it with the other student and most important subscribe this channel. इसके अलावा यहाँ पे जो सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन है, बेल आइकन के अंदर ऑल पे क्लिक करें ताकि आपके पास जो भी आपके न्यू वीडियो इस चैनल पे आएगी तो आपको अपडेट मिलती रहेगी। Thank you, thank you so much. अल्लाह हाफिज़।